और चलिए बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। उत्तर प्रदेश के Ghaziabad में रोहिंग्याओं की बड़ी साजिश का खुलासा हुआ है।
ये बड़ी खबर, रोहिंग्या घुसपैठियों के आतंक से लोग यहां पर बहुत ज्यादा परेशान हैं। स्थानीय लोगों को रोहिंग्या यहां पर लगातार धमकी देते हैं। लोनी इलाके के लोग घर बेचने को मजबूर भी नजर आ रहे हैं।
घरों के बाहर मकान बिकाऊ का बोर्ड भी लगा हुआ है, तो किस तरह से वहां पर माहौल बनाया जा रहा है ये देखिए। ये घर के बाहर का पोस्टर हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर लिखा गया है कि ये जो मकान है वो बिकाऊ है, the house is for sale.
तो देखिए बड़ी खबर लगातार आपको बता रहे हैं कि रोहिंग्याओं के अपराध से कैसे यहां पर लोग परेशान हैं और जब लोग परेशान हैं तो उनके पास पलायन के अलावा कोई विकल्प भी नजर नहीं आ रहा।
मैं इस वक्त मौजूद हूं Ghaziabad के लोनी इलाके में और ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ये लिखा हुआ है कि ये मकान बिकाऊ है। ये यूपी के Ghaziabad के लोनी इलाका, जहां पर यह शब्द लिखा होना आपको बेशक छोटा लग रहा हो, लेकिन इसी का एक उच्चारण होता है पलायन, यानी कि ये शब्द पलायन करने को मजबूर कर रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों? अपना घर, अपना आशियाना बनाने में कितनी मेहनत लगती है, खून पसीने की एक एक कमाई किस तरीके से जोड़कर एक व्यक्ति अपना आशियाना बनाता है, उसके बाद ऐसी क्या मजबूरी हो सकती है जो ये लिखना पड़ रहा है कि ये मकान बिकाऊ है। आज पूरी बात मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि यहाँ पर वो शब्द लोगों के लिए अभिशाप बन गया है जो पूरे देश में चिंता का विषय है। रोहिंग्या, जी हाँ, बांग्लादेश में जब म्यांमार से विस्थापित हुए तो बांग्लादेश पहुंचे और वहां से किस तरीके से पूरे एक नेटवर्क के जरिए हिंदुस्तान में धीरे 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 उनको सक्रिय किया गया। हिंदुस्तान में मौजूद एक गैंग ने बहुत आसानी तरीके से उनको चाहे आधार कार्ड हो, चाहे पैन कार्ड हो, तमाम ऐसी चीजें, चाहे वोटर आईडी कार्ड हो, उनको उपलब्ध कराई। अब ये संख्या इतनी बढ़ गई है हिंदुस्तान में, चाहे यूपी हो, चाहे उत्तराखंड हो, चाहे आप बिहार की बात करें, चाहे आप बांग्लादेश की, चाहे बंगाल की बात करें, ये संख्या लगातार इतनी बढ़ रही है और इनकी गैर कानूनी गतिविधियां अब इतनी बढ़ चुकी हैं कि यहाँ के हिंदुओं को भी परेशान कर रही हैं और लिहाजा ये लिखने पर मजबूर कर रही हैं कि ये मकान बिकाऊ है।
तो देखिए लोग किस तरीके से यहां पर परेशान हैं वो हमारे सहयोगी वहां से बता रही थी। अब चार तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं जो ये बता रही है कि घुसपैठियों का आतंक खेला कैसे नजर आ रहा है। Ghaziabad में घर बिकाऊ है कि पोस्टर लगाए गए हैं।
यहाँ लूट मारी हो रही थी, यही लोग कर रहे थे, हमने जाकर छुटाए, वो तो चले गए। जब जिनके साथ लूट मारी करी हम पे चढ़ी आए, कम से कम तीन सौ आदमी ये बांग्लादेशी लोग। हमारा घर तोड़ा, हमारी मोटरसाइकिल तोड़ी, मेरी गाय तब गाय के सींग विंग काटे और मेरे बच्चे पीटे, मेरे घरवाली, मेरे लड़का के घरवाली और मेरा भी सिर फोड़ा।
प्रशासन से शिकायत करी आपने?
पुलिस से शिकायत करी, पुलिस तो पैसे ले ले, कहानी खत्म कर दे और ना आगे पता जान देते।
हाँ।
अगर ऊपर से कोई बात भी आवे तो पुलिस वाले सब दाब ले।
यानी बांग्लादेश में जो घुसपैठिए म्यांमार से आए, बांग्लादेश में विस्थापित हुए, उसके बाद कैसे कैसे हिंदुस्तान के हर एक क्षेत्र में अपने पैर पसारे, उसका नतीजा ये है कि अब कितनी बड़ी समस्या ये घुसपैठिए, ये बांग्लादेशी यहाँ पर बन रहे हैं, उनकी समस्या आप देख रहे हैं। यहाँ पर तमाम लोग और भी मेरे साथ मौजूद हैं, मैं उनसे भी बात करूंगी। ये दादी है, कुछ कागज लेकर यहाँ खड़ी हुई है। दादी क्या है ये? मैं आती हूँ।
मेरा बेटा है कुलदीप गिरी, 2017 सातवां महीना में मर्डर हुआ था, इन्हें घर में डेड बॉडी मिली।
हाँ, हम्म
खुद पुलिस ने निकाली, सौ नंबर की जिप्सी खड़ी थी और इन्होंने सारा केस दाब दिया, एफ लगा दी Ghaziabad.
हम्म। यानी कि घर में आपके बेटे की डेड बॉडी घर में मिली थी, वो किसका घर था?
हाँ, घर डेड बॉडी मिली। वो वो था हिना खान का, हिना, जरीना, मुस्कान और खालिज और आसिफ, ये पाँच छह लोगों के नाम नाम दर्ज रिपोर्ट है।
हम्म हाँ हाँ हम्म हम्म।
अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं है।
2017 से लेकर अब तक कोई गिरफ्तारी नहीं है।
सत्रह कोई गिरफ्तारी नहीं है।
जरा दिखाइए, देखिए ये लिखा हुआ है, ये ये उन्हीं के नाम है।
मैं इलाहाबाद मैं हाँ जी, न, लखनऊ भी गई मैं और इला और
हिना लिखा हुआ है, फुरकान लिखा है, खालिद लिखा है, श्रीमती जरीना लिखा है, हीरा लिखा है, ऋषभ लिखा है। ये तमाम लोग हैं जिन पर हत्या का आरोप लगा है, इनके बेटे की हत्या का आरोप लगा है।
हाँ जी, हाँ जी,
क्या एक बार भी इनकी गिरफ्तारी नहीं हुई अब तक?
कोई गिरफ्तारी नहीं, कोई चौकी तक नहीं बुलाया।
हम्म
और मैं सब में भाग दौड़ रही हूँ। जिन्होंने डेड बॉडी निकाली गई वो पुलिस वाले का नाम ये है, ये रहा उन पुलिस वाले का नाम, ये पुलिस वाले का नाम है।
हम्म हम्म। दिखाइए जरा, पास से दिखाइएगा।
लखनऊ भी गई हूँ मैं और गोरखपुर भी गई हूँ, वो किसी से योगी से नहीं मिलवाया गया।
हाँ हाँ हाँ
और इनके घर में डेड बॉडी मिली है। और यहाँ पे गई हूँ मैं, उस टाइम पे थे किरणपाल राठी, मनीष चौहान एस एच ओ, और उसके पहले था एक, एक वो आर के सिंह।
हाँ। क्या पुलिस पुलिस क्या दबाव में काम नहीं कर रही है या घूस लेकर काम नहीं कर रही है?
दवा में जी घूस लेके काम करती है, दस पाँच लाख रुपए मिलते हैं हर महीने। ये दो नंबर का लड़के पटाती हैं और दो नंबर का काम करती हैं, और या तो इनके काबू में रहो ना हो बच्चे अलग हटते हैं तो उनको मार देती हैं।
हाँ। हम्म
ये जो एनसीआर का एरिया, अंसार विहार और कासिम विहार, ये 10 वर्ष पूर्व यहाँ जो बांग्लादेशी और रोहिंग्या आकर के बसे हैं, इन्होंने सरेआम यहाँ हिंदू लड़कियों को नग्न अवस्था में उनके कपड़े फाड़ कर उन्हें नंगी किया सरेआम बिल्कुल।
हम्म
और किसी प्रशासन, पुलिस प्रशासन ने किसी परिवार की मदद नहीं करी है। जिस परिवार में आप खड़े हैं, दो तीन सौ लोगों ने इनके परिवार पर हमला करा है, सरेआम इनकी गाय के सींग काट दिए गए हैं।
हम्म
और ये देखिए छोटे छोटे मासूम बच्चे, इनको इतनी बुरी तरीके से मारा है, कई कई दिन तक होश में नहीं आए।
हम्म।
देखिए वो महिला जो बैठी है उसका हाथ कटा हुआ, उसको इतनी बुरी तरीके से मारा, गर्भावस्था में थी, नौ महीने का बच्चा था उस समय उसके पेट में।
तो आपने देखा लोग कितने ज्यादा परेशान हैं और सीधा ग्राउंड जीरो का रुख कर लेते हैं। लक्ष्मी खुद हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। लक्ष्मी, आपकी रिपोर्ट इस वक्त हम अपने दर्शकों को दिखा रहे थे, वहां पर लोगों से आपने बातचीत करके जो समझा आखिर क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों लोगों को डरा करके दहशत में रखा जा रहा है और आखिर कब तक?
बिल्कुल ठीक कहा दीपिका आपने कि क्यों डराया जा रहा है। देखिए ये शब्द लिखना इतना आसान नहीं है। मैंने अपने जब सुबह भी लोगों से बात की उस वक्त भी उस दर्द को समझा, क्योंकि ये मकान बिकाऊ है, ये लिखना इतना आसान नहीं है। जिस मकान को बनाने का कार्य अभी भी चल रहा हो और उस मकान पर ये लिख देना पड़े कि ये मकान बिकाऊ है, कितनी बड़ी मुश्किल रही होगी, कितना बड़ा दबाव दबाव रहा होगा, कितना डरा हुआ परिवार रहा होगा, आप समझ सकती है। इस परिवार के महिलाएं जो है, मैं अंदर जाकर कोशिश कर रही हूँ कि बात करूं, हालांकि बहुत डरे हुए हैं लोग, कैमरे के सामने कुछ भी कहने से बचते हैं दीपिका। वो ये कहते हैं कि भरोसा नहीं है, हम अभी बोलेंगे शाम तक हम रहेंगे या नहीं रहेंगे, हमारे परिवार के लोग रहेंगे या नहीं रहेंगे। थोड़ा सा आप, आप बाहर आ जाइए, मैं चाहूंगी प्लीज थोड़ा सा बाहर आइए, मैं आपसे बात करने की कोशिश कर रही हूँ। क्या समस्या है ये मकान पे आपने क्यों लिखा है कि ये मकान बिकाऊ है?
इनके
हमने यही लिखा जी कि हमें इन्हन से डर लगता, हमारे आदमी भी मारे इसने, हाँ। इन्होंने और हमारे बच्चे भी मारे, हमारी बहू की प्रेगनेंट वो भी मारी। और जो हमने मेन गेट बंद कर लिया तो ये पीछे से आगे मोमडन के घर में से कूद के। और दूसरी बात ये रही, हमारा जब बूढ़ा आदमी भगा हमारा पति, तब रोड पे घेर के मारा इन्होंने, सिर फाड़ दिया, खून खून कर दिया।
हम्म बिल्कुल लोग बहुत ज्यादा यहाँ पर परेशान हैं।
क्या प्रशासन ने कोई कार्रवाई?
आप बने रहिए हमारे साथ अभिषेक, आपके पास भी हम लौटेंगे और आपसे भी जानकारी और लेने की हम कोशिश करेंगे। तो अभिषेक भी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। अभिषेक, अपने आशियाने के बाहर ये घर बिकाऊ है लिख देना, वो जिसे बहुत उम्मीदों के साथ बनाया जाता है, क्या कोई स्थायी समाधान नहीं है क्या पलायन के अलावा?
देखिए, मैं जहां पर खड़ा हूं यहां पर तकरीबन ऐसे आठ दस मकान है। ये देखिए, ये मकान बिकाऊ है। इसके अलावा इसके उलट एक और घर आपको दिखाता हूं, यह मकान बिकाऊ है, यहाँ पर भी लिखा हुआ है। ये इतना आसान नहीं होता है लिखना। तमाम जो मेरे साथ है, देखिए ये जो महिला है जिनके घर के बाहर ये मकान बिकाऊ है, इन्हीं से पूछ लेते हैं कि आखिरकार में इन्होंने क्यों लिख दिया। इस घर में आप कितने साल से रह रही हैं?
हम हो गए आठ सात साल जी।
आठ साल से रह रहे घर में आपने लिख दिया कि यह मकान बिकाऊ है, क्यों बेच रही हैं?
बेकर है जी, यहाँ इसमें क्या फिरते रहते हैं। अभी दो महीने पहले चोरी हुई, छत से छत घूमे, फिर जिन्ना ऐसा लगाया इधर कूदे, दोनों माई चोरी करके गए हैं। और बच्चों को कभी इकले भी नहीं छोड़ सकते, गेट लगा के रहते हैं बच्चे हर वक्त अंदर। इसमें क्या दो दो तीन तीन मोटरसाइकिल पे घूमते रहे, गंदी संदी गाली दे के घूमते रहते हैं। इसलिए बेच रहे हैं मकान, जब यहाँ सुरक्षित नहीं है तो क्या करेंगे यहाँ रह के फिर रह के।
तो आठ साल से ये रह रही हैं यहाँ पर। आप बताइए, कोई एफआईआर या मकान बिकाऊ लिखने से पहले कोई एफआईआर, कोई पुलिस कंप्लेंट की आप लोगों ने?
देखिए, पहले हमने काफ़ी किए थे लेकिन कोई सुनवाई नहीं होता है। उसके हमने मकान जो है कि किसी के स्वेच्छा से नहीं लिखे हैं कि हमने किसी के दबाव में लिख रहे हैं, या हमारी अपनी स्वेच्छा है। जब हमें सुरक्षा नहीं है यहाँ पे तो हम बेच करके कहीं सुरक्षित जगह पे जाने के लिए तैयार हैं। ये नहीं है कि क्या नाम है हमारे साथ हादसा हो जाएगा, हत्या हो जाएगा, जब हम कहीं जाएंगे हम।
बिल्कुल अभिषेक, तो देखिए इन लोगों की परेशानी जो है, जो दिक्कतें हैं वो साफ तौर पर यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब देखना होगा कितनी जल्दी एक्शन लिया जाता है ताकि ये डर का जो माहौल इन लोगों के मन में है वो खत्म हो सके।
बिल्कुल लौटेंगे आपके पास, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पर रुकना है।